तो आज तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए लेके आया है एक बड़ी ही हेल्दी और इजी रेसिपी जो है STEAMED CHICKEN की। रेसिपी का सबसे पहला स्टेप है हमें chicken में कट्स लगाने हैं। जब हम chicken में कट्स लगाते हैं और फिर उसमें मैरिनेट करते हैं तो सारा मैरिनेट chicken के अंदर चला जाता है और chicken को और फ्लेवरफुल बनाता है। chicken में कट्स लगाने के बाद हम chicken को मैरिनेट करना शुरू करेंगे। इस मैरिनेट के अंदर बहुत कम इंग्रेडिएंट्स पड़ते हैं, लेकिन इसका स्वाद बड़ा ज़बरदस्त बनता है। कोशिश करें कि chicken को कम से कम एक से दो घंटे के लिए मैरिनेट करें। अगर चाहें तो पूरी रात भी फ्रिज में रख सकते हैं। अगर पूरी रात आप फ्रिज में रखते हो तो chicken के अंदर मैरिनेट का पूरा फ्लेवर रस जाएगा। अच्छा, आपने एक बात नोटिस करी होगी कि मैं यहाँ पे chicken लेग का यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन अगर आप जिम जाते हो और आपको अपनी डाइट का बहुत ध्यान रखना पड़ता है तो आप chicken breast का भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि उसमें फैट कम होता है। अब जैसा कि आप देख सकते हो, मैं अपना स्टीमर प्रिपेयर करना शुरू कर रहा हूँ, जिसके लिए मैंने एक बड़े से बर्तन में पानी डाला है और उसमें अपना स्टीमर रख दिया है। आप chicken का कौन सा पार्ट यूज़ कर रहे हो अपनी डिश के लिए, उस पर डिपेंड करेगा कि आपका chicken कितनी देर में पक जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे chicken लेग यूज़ कर रहा हूँ, इसको ज़्यादा टाइम लगता है पकने के लिए, तो ये अराउंड 35 से 40 मिनट में पकेगा। लेकिन अगर आप chicken breast यूज़ करते हो वो 20 से 25 मिनट में पक जाएगी, depending upon the size of the chicken. एक प्रोफेशनल किचन में यूजली हमें कैसे पता चलता है कि chicken पक गया? हम chicken का इंटरनल टेम्परेचर चेक करते हैं। अगर एक स्पेसिफाइड टेम्परेचर के ऊपर chicken अंदर तक पक चुका है, मतलब chicken तैयार है। अब chicken हमारा पक के तैयार हो चुका है, लेकिन अगर आप इसका टेस्ट थोड़ा और एलिवेट करना चाहते हो तो आप इसके ऊपर नींबू और चाट मसाला भी डाल सकते हो। मैं सिर्फ नींबू डाल रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहना चाहते हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो। अगर इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ में वो बेल आइकन भी दबा देना। मुझे कमेंट करके भी बताओ कि आप और कौन सी रेसिपीज़ देखना पसंद करोगे, ताकि मैं उन रेसिपीज़ पे काम करना शुरू कर सकूं। देखो यार, मेरा तो chicken बन के तैयार हो चुका है, तो आप भी जल्दी से इस chicken की रेसिपी को बनाओ, ट्राई करो और मुझे बताओ कि आपको कैसी लगी। फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द। धन्यवाद।